बिग बॉस 14 में प्रोमो में फर्श पर पोछा लगाते विए नज़र आएंगे सलमान खान हाजेन और सोशल डिस्टेंसिंग भी होगा शो का हिस्सा इस दिन से बिग बॉस होगा और आखिर क्या है पूरी खबर चलिए जानते हैं टीटेल में बोरियत और निरस्ता वर्स 2020 के पहरेदार बन चुके हैं हर कोई से मिटाना चाहता है और आकल्पनी समय के माध्यम से एक रास्ता खूजना चाहता है लेकिन अब पल्टेगा सीन क्योंकि बिग बॉस देगा 2020 को जवाब बोरियत की श्रंकला को तोड़ते हुए बिग बॉस 14 दर्शकू को मनुरंजन करने 27 दसंबर से शुरू होने जा रहा है शो की हूस्ट सल्मान खान वापस आ रहे हैं शो का प्रोमो हाली में सल्मान ने मुंबई के महभूव स्टूडियो में शूट किया है जिसकी कुछ तस्वीरे भी सामने आई है सीजन की शुरुवात करते हुए सल्मान खान ने हाली में एक प्रोमो शूट किया है जिसमें वो फर्श पर पोच्छा लगाते हुए नजर आ रहे हैं घर के काम करने में शामिल सभी भावनाओं का उलेक करते हुए नजर आ है सल्मान ने बताया कि घर और काम के बीच हर कोई कैसे उप जाता है लेकिन चिंता करने की कोई वजह नहीं है क्योंकि उनका जीवन जल्दी बदलने वाला है बिग बोस का पावर पैक मनुरंजन करने के लिए जल्दी टीवी पर दस्तक देने वाला है बता दी इस सीजन में शो में लॉकडाउन महामारी जोड़े कनेक्शन ही देखने को मिलेंगे बताया ये भी जा रहा है कि शो में इस बार हाइजीन और सोशल डिस्टेंसिंग और इम्म्यूनेटी का भी एहन करदार होने वाला है हाला कि इस पर कोई ओफिशियल अनौंस्मेंट नहीं आई है इसी के साथ बताते चले इस सीजन में कुल 16 लोग हिस्सा लेंगे जिसमें 13 सेलिबरिटी और 3 कॉमिनर्स होने वाले है आगे जाकर शो में कुछ वाइड कार्ड एंट्रीज भी होंगी हाला कि उनके नाम शो के बीच में नहीं सामने आएंगे शो में हिस्सा लेने वाले कंटेस्टन का चन्ड डिजिटल ओडिशन के जरीए होगा वेल आप बिग बॉस 14 को देखने के लिए कितने एक्साइटेड है आप हमारे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं टेलवजिन के लेटेस्ट अपडेट्स और चटपटी गॉसिप्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले